First impression is last impression. सभी को सिर्फ एक मौका मिलता है लाइफ में और उसी में आपको बेहतर बनना होता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करेंगे, how to make your first impression very powerful. So let's get started. तो आज हम बात करने वाले हैं ग्रीटिंग्स के बारे में। English में तीन प्रकार से आप तीन वर्ड यूज़ करते हैं ग्रीटिंग के समय, हाय, हे एंड HELLO. देखिए, HELLO जो वर्ड होता है इसको बहुत रॉन्ग प्रोनाउंस किया जाता है HELLO और HELLO से। इसको आपने प्रोनाउंस कैसे करना है बहुत ही स्मूथली। देखिए, जब एडवांस और फ्लुएंट English की बात आती है तो आपको बहुत ही स्मूथली वे में सेंटेंस को बोलना होता है। तो यहाँ पे आप इसको बोलेंगे HELLO, HELLO. Alright, next है कि देखिए हाय एंड हे, ये जो दो वर्ड हैं ये हैं बहुत ही इनफॉर्मल और HELLO वर्ड एक फॉर्मल वर्ड है। अब बात करते हैं कुछ नया सीखने और नया बोलने की। आप अपने दोस्तों को फ्रेंड बोलते हैं, इसके अलावा भी बहुत कुछ बोल सकते हैं, जैसे buddy, pal, mate, boys, girls, guys. यहाँ पे देखिए गर्ल्स को आप ऐसे प्रोनाउंस करेंगे गर्ल्स। आप बात करते समय पहला क्वेश्चन जो होता है हाउ आर यू, ठीक है, और उसका एक आंसर होता है जो बहुत ही बोरिंग सा हो गया है, I am fine thank you और I am good, ठीक है। तो बात करते हैं थोड़ा एडवांस और फ्लुएंट बोलने की। हाउ आर यू, इसको आप थोड़ा सा फ्लुएंट वे में कैसे बात करेंगे, how are you, how are you, all right. और इसका आंसर आप बोलेंगे I am great, I am awesome, I am pretty good और I am all right. और आप फॉर्मल वे में बोल सकते हैं I am very well. So next बात करते हैं व्हाट्स अप और व्हाट्स गोइंग ऑन। देखिए बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है और जिसका आंसर आपको पता होना चाहिए कि क्या बोलना है। जैसे कि यहाँ बोला जाता है what's up, what's going on और हाउ इज इट गोइंग। तो इसको अगर आप फ्लुएंट बोलें तो आप कैसे बोलेंगे, what's up, what's going on, how is it going. देखिए यहाँ पे जो हम टी का बहुत साउंड बहुत स्ट्रांगली यूज़ करते हैं इंडिया में, ऑल राइट। अब जब फ्लुएंट की बात आती है तो इस टी के टी को एक्चुअली फ्लुएंट वे में और अमेरिकन English में फोर टाइप्स ऑफ टी होते हैं जिसको अलग-अलग समय पे अलग-अलग प्रकार से बोला जाता है। तो यहाँ पे ये टी व्हाट्स अप, देखिए यहाँ पे जो टी है वो गायब हो गया है। शॉर्ट में और फ्लुएंट वे में बोलेंगे hey what's up, hey what's going on, what's going on. और next how is it going, how is it going.
ऑल राइट, और अब इसके जो आंसर्स हैं वो आप दे सकते हैं नॉट मच एंड यू और nothing much. And you can also tell your activities, like you can say not much, just reading the books, reading my newspaper, I'm just watching TV. All right. अब यहाँ पे देखिए व्हाट्सएप एक एप्लीकेशन हम यूज़ करते हैं, ये भी व्हाट्सअप से ही मिलके बना है। इसका मतलब होता है क्या हो रहा है, क्या चल रहा है और बातचीत के बारे में। नेक्स्ट बात करते हैं, जब आप किसी स्ट्रेंजर से बात कर रहे होते हैं तो आप सीधा उनसे हु आर यू और what is your name directly way में नहीं पूछ सकते, तो आप पूछेंगे how do you do, how do you do, जिसका मतलब होता है कि मतलब आपको कुछ थोड़ा सा अपने बारे में बताना है, एक, एक little bit introduction about yourself. So क्या होगा कि आप बोलेंगे, जैसे मेरे से किसी ने पूछा how do you do, so मैं आंसर करूंगा oh sure, my name is Bhaskar Satyavali and how do you do. So इसका मतलब मेरा नाम भास्कर सत्यवली है एंड आपके बारे में क्या। ऑल राइट, नेक्स्ट बात करते हैं जब अलविदा की बारी आती है बाय बोलने की, तो ये बहुत कॉमन वर्ड है okay and okay bye. All right, so अब बात कर लेते हैं कुछ एडवांस के बारे में कि आप क्या क्या बोल सकते हैं इन वर्ड्स को रिप्लेस करके। देखिए आप बोल सकते हैं गुड टू सी यू, आपको देख के अच्छा लगा। नाइस टू मीट यू, आपसे मिल के अच्छा लगा। सी यू लेटर, देखिए यहाँ पे आप लेटर नहीं बोलेंगे, आप बोलेंगे लेटर। जैसे मैंने आपको बताया कि टी के बहुत टाइप्स होते हैं English में, चार टाइप होते हैं, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग टी को प्रोनाउंस किया जाता है। तो यहाँ पे इस टी को डी में कन्वर्ट करके आप बोलेंगे later, hey see you later, okay I see you later. और you can also say I talk you later. देखिए जब कोई फिजिकल आप बात कर रहे हैं, अपने वो बंदा आपके सामने है, पर्सन जिससे आप बात कर रहे हैं, तो आप बोलेंगे सी यू लेटर। अगर वो person on the phone call है तो आप बोलेंगे okay bye, talk you later. Next आप बोल सकते हैं सी या and have a good evening. So यहाँ पे गुड इवनिंग का मीन्स देखिए, जब 12 पी एम से शाम के या रात की 8 या 9 बज जाएं, जब तक कि आप सोने नहीं जा रहे हो या जिसको आप बोलने वाले हैं वो सोने नहीं जा रहा हो, तो तब तक आप गुड इवनिंग ही प्रोनाउंस और विश करेंगे। नेक्स्ट बात कर लेते हैं बाय और बाय बाय। देखिए ये जो वर्ड है ये आप सिर्फ, अ, बच्चों से बहुत ही प्यार से बोल सकते हैं, ओके बाय बाय। नेक्स्ट है आप बोल सकते हैं हैव अ गुड डे। देखिए जब भी आप, अम, किसी भी CUSTOMER CARE से बात करते हैं तो वो एंड ऑफ द कन्वर्सेशन क्या बोलते हैं, have a good day. Next बात करते हैं समरी ऑफ द लेसन। आज हमने क्या-क्या सीखा। देखिए सबसे पहले आप मेरे साथ रिपीट करिए और HELLO, How are you? How's it going? I'm great. I'm awesome. I'm pretty good. I'm all right. I'm very well. What's up? What's going on? Not much. And you? Nothing much. Question for a stranger. How do you do? तो बोलेंगे oh sure. My name is Bhaskar Satyavali and how do you do? Stop saying bye. Replace these words like good to see you, nice to meet you, see you later, see ya, have a good evening, bye bye, talk you later, have a good day in a formal way. जब आपको फ्लुएंट की बारी आती है तो आपको वर्ड्स को एक मर्ज करके स्मूथ वे में बोलना है, प्रैक्टिस करनी है on your WhatsApp, on your daily routine. Replace your old and boring words with the new one. So if you like this video, give it a thumbs up and share the knowledge. If you want the this PDF file, just go to description and download it. Thank you. Bye bye. See you in next video.